देखते हैं हिंदी में समाचार। गुजरात के संवेदनशील स्थानों में शामिल गोधरा में दो समुदायों के बीच पथराव की घटना सामने आई है। सड़क के इस्तेमाल को लेकर शुरू हुई मामूली कहासुनी देखते देखते हिंसक हो गई और दो पक्षों में पथराव शुरू हो गया। पुलिस ने दो समुदायों की झड़प में दस लोगों को अरेस्ट किया है। क्या है मामला, देखते हैं अंदर की बात में।
गुजरात के पंचमहाल जिले के गोधरा कस्बे में एक सड़क के इस्तेमाल को लेकर दो समुदायों के सदस्य के बीच झपट हो गई। एक अधिकारी ने बताया कि 5 जून की शाम को हुई झपट में एक व्यक्ति घायल हो गया था और पुलिस ने इस घटना के संबंध में मंगलवार को 10 व्यक्ति को गिरफ्तार किया। पुलिस ने इस मामले में दो एफआईआर दर्ज की है, जिसमें दोनों पक्षों के पांच-पांच लोगों को नामजद किया गया है। अधिकारी ने कहा कि कादर खान पठान की शिकायत पर दर्ज की गई एक प्राथमिकी के अनुसार एक आरोपी मित्रंग परमार और कुछ अन्य व्यक्तियों ने अपने इलाके से गुजरने वाली एक सड़क का उसके द्वारा इस्तेमाल करने पर आपत्ति जताई। उन्होंने बताया कि पठान ने दावा किया कि जिस सड़क का वह अक्सर इस्तेमाल करता था वह रेलवे अंडरपास के निर्माण के लिए बंद थी। अधिकारी ने कहा कि शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया कि वह 5 जून की शाम अपनी मोटरसाइकिल पर सड़क से गुजर रहा था, तभी परमार ने इस पर आपत्ति जताई और उनके बीच बहस हुई। पथराव का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया है। अधिकारी ने कहा कि दोनों पक्षों की शिकायतों के आधार पर दो प्राथमिकी दर्ज की गई है, जिसमें दोनों समुदाय के पांच-पांच आरोपी को नामजद किया गया है। दोनों समुदाय के पांच-पांच सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। Bureau report, GSTV.
Rajasthan के कोटा से एक दिलचस्प मामला सामने आया है। यह भगवान जगन्नाथ बीमार हो गए हैं, इस कारण वैद्य द्वारा उनका इलाज किया जा रहा है। भगवान का इलाज चलने के कारण भक्तों के लिए मंदिर के कपाट बंद कर दिए गए हैं। क्या है दिलचस्प मामला, क्या खुद भगवान का चल रहा है इलाज, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
राजस्थान के कोटा के रामपुर इलाके से एक दिलचस्प मामला सामने आया है। अब तक आपने लोगों को बीमार होते हुए देखा होगा और सुना होगा, मगर रामपुर में जगन्नाथ मंदिर के भगवान जगन्नाथ बीमार हो गए हैं, जिनका उपचार वैद्य द्वारा किया जा रहा है। इस समय भगवान जगन्नाथ का इलाज मंदिर परिसर में ही हो रहा है। इलाज के दौरान मंदिर में सिर्फ पुजारी और वैद्य को ही जाने की इजाजत है। भगवान के इलाज में किसी भी प्रकार की परेशानी नहीं हो, इसीलिए मंदिर की सभी घंटियों को बांध कर रखा गया है। साथ ही खिड़कियों और दरवाजों को भी बंद किया गया है। जगन्नाथ मंदिर के मुख्य पुजारी ने बताया कि पूर्णिमा के दिन भगवान ने स्नान करके एक बाद 200 किलो आम से बने रस का सेवन किया था, इसी कारण उनकी तबीयत खराब हो गई है। अब वैद्य के द्वारा उनका इलाज किया जा रहा है। पुजारी का कहना है कि यह सब परंपरा का हिस्सा है। भगवान जगन्नाथ का इलाज 15 दिनों तक चलेगा और इसी कारण भगवान 15 दिनों तक मंदिर में क्वारंटाइन रहेंगे। इलाज के कारण भक्तों को भगवान के दर्शन करने की इजाजत नहीं है, यहां तक कि उन्हें मंदिर में प्रवेश की भी इजाजत नहीं है। मंदिर में सुबह शाम केवल पुजारी और वैद्य को ही इलाज के लिए आने जाने की इजाजत है।
Bureau report, GSTV.
के दक्षिण में चक्रवाती तूफान उठने की आशंका जताई गई है। मानसून पर भी इसका असर देखने को मिल सकता है। कितना कहर बरसा पाएगी चक्रवाती तूफान बिपरजॉय, जानिए किन किन जगहों पर पड़ेगा इसका असर।
देश के तटीय इलाकों पर एक और चक्रवात का खतरा मंडरा रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने कहा कि गुजरात में दक्षिण पोरबंदर में दक्षिण पूर्व अरब सागर पर कम दबाव का क्षेत्र उत्तर पश्चिम की तरफ बढ़ सकता है। इसके चक्रवाती तूफान में बदलने की संभावनाएं हैं। इस तूफान को बीफरजॉय कहा जाएगा। बांग्लादेश की तरफ से ये नाम दिया गया है। मौसम विभाग ने एक बुलेटिन में कहा कि कम दबाव का क्षेत्र सुबह साढ़े आठ बजे दक्षिण पश्चिम गोवा से करीब 950 किलोमीटर, दक्षिण पश्चिम मुंबई से 1100 किलोमीटर, दक्षिण पोरबंदर से 1190 किलोमीटर और पाकिस्तान में दक्षिण कराची से 1490 किलोमीटर पर बना हुआ था। अगले 24 घंटों के दौरान दबाव क्षेत्र के उत्तर की ओर बढ़ने की संभावनाएं हैं। यह पूर्व मध्य अरब सागर और उससे सटे दक्षिण पूर्व अरब सागर पर चक्रवाती तूफान में बदल सकता है। मौसम विभाग ने बताया कि चक्रवाती तूफान के गुरुवार 8 जून की सुबह तक भीषण चक्रवाती तूफान में बदलने और शुक्रवार 9 जून शाम तक प्रचंड रूप लेने की संभावनाएं हैं। इसका सीधा असर केरल, कर्नाटक के तटों और लक्षद्वीप, मालदीव के इलाकों में देखने को मिल सकेगा। इसके साथ ही कोंकण, गोवा, महाराष्ट्र तट पर 8 से 10 जून तक समुद्र में बहुत ऊंची लहरें उठने की संभावनाएं हैं। खतरे को देखते हुए समुद्र में गए मछुआरों को तट पर लौटने की सलाह दी गई है। Bureau report, GSTV.
Lok Sabha चुनाव की तैयारियों में जुटी गुजरात बीजेपी को महिसागर जिले में बड़ी कामयाबी मिली है। विधानसभा चुनाव में पार्टी प्रत्याशी के मुकाबले में चालीस हजार वोट झटकने वाले उदयसिंह चौहान को पार्टी ने अपने साथ जोड़ लिया है। बीजेपी से राजनीति शुरू करने वाले उदयसिंह चौहान कांग्रेस के बाद आप में गए थे।
आम आदमी पार्टी को गुजरात में झटका लगा है। मध्य गुजरात में आने वाले महिसागर जिले की बालासिनोर विधानसभा से चुनाव लड़े उदय सिंह चौहान बीजेपी में शामिल हो गए हैं। पार्टी के गांधीनगर स्थित प्रदेश कार्यालय कमलम में चौहान प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल की मौजूदगी में समर्थकों के साथ शामिल हुए और केसरिया धारण किया। 2022 के विधानसभा चुनाव में उदय सिंह चौहान आम आदमी पार्टी की टिकट पर बालासिनोर से चुनाव लड़े थे। इस पर बीजेपी को जीत मिली थी। उदय सिंह चौहान तीसरे नंबर पर रहे थे। उन्हें उनचालीस हजार पाँच सौ उनहत्तर वोट प्राप्त हुए थे, जो कि कुल वोटिंग के अट्ठाईस पॉइंट बाईस फीसदी वोट थे। उदय सिंह चौहान अक्टूबर 2022 की शुरुआत में कांग्रेस से छोड़कर आम आदमी पार्टी से जुड़े थे।
चौहान पूर्व में खेड़ा जिला पंचायत के सदस्य और 2023 से 15 के बीच विपक्ष के नेता थे। तब उदय सिंह ने अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस छोड़ी थी। अब वे आप छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए हैं। बालासिनोर विधानसभा में महिसागर के साथ साथ खेड़ा जिले का हिस्सा लगता है। उदय सिंह चौहान ने इस मौके पर कहा कि 2024 के चुनावों के पंचमहाल लोकसभा सीट पर सर्वाधिक मतों से जीत दर्ज कराने के लिए काम करूंगा। इस मौके पर बीजेपी के सांसद रतन सिंह राठौड़, जसवंत सिंह भाभोर और बालासिनोर से बीजेपी के विधायक मानसिंह चौहान।
बिहार के सीएम नीतीश कुमार के विपक्षी एकता मुहिम को बड़ा झटका लगा है। बिहार में 12 जून को होने वाली विपक्षी दलों की बैठक फिलहाल कैंसिल हो गई है। अब नए सिरे से इस बैठक की तारीख तय होगी। यह बैठक अब कब होगी इसका पता नहीं है। क्या विपक्षी एकता को लगा करंट या नीतीश कुमार को लगा जोर का झटका धीरे से, देखते इस रिपोर्ट में।
भाजपा विरोधी मोर्चा बनाने की कोशिश कर रहे नीतीश कुमार को जोर का झटका लगा है। नीतीश ने 12 जून को विपक्षी एकता की बैठक के लिए बैठक बुलाई, लेकिन इस बैठक को स्थगित करना पड़ा। यह बैठक तीसरी बार टाली गई है और इसकी वजह कांग्रेस को माना जा रहा है। विपक्षी एकता के लिए बने किसी भी मोर्चे में कांग्रेस को अपने अलावा किसी और के नेतृत्व की जरूरत नहीं है, इसीलिए उसे बैठक में शामिल होने से इनकार कर बैठक रद्द करनी पड़ी। नीतीश कुमार ने खुद स्वीकार किया कि 12 जून की बैठक में कांग्रेस आलाकमान शामिल नहीं हो रहा था, इसलिए बैठक स्थगित कर दी गई। अभी तक यह तय नहीं है कि विपक्षी एकता की बैठक कब होगी, लेकिन कांग्रेस सूत्रों का कहना है कि नीतीश कुमार या किसी और का नेतृत्व कांग्रेस को मंजूर नहीं है। पहले नेतृत्व का मसला सुलझने के बाद ही मामला आगे बढ़ेगा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पार्टी नेता राहुल गांधी पूर्व व्यस्तताओं के कारण इस मीटिंग में उपस्थित नहीं हो पाते। साथ ही तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन भी इस बैठक में आने में असमर्थता जता चुके थे, जिसके बाद यह मीटिंग कैंसिल कर दी गई। Bureau report, GSTV.
Brijbhushan Sharan Singh के खिलाफ पहलवानों को बड़ा आंदोलन चल रहा है। महिला पहलवानों ने रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष के खिलाफ गंभीर यौन शोषण के आरोप लगाए हैं। खासकर यूपी में भाजपा का चेहरा माने जाने वाले सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी इस मामले से दूरी बनाई हुई है। उन्होंने इस केस में अब तक कोई भी बयान नहीं दिया है। क्या योगी बृजभूषण के साथ बैठने को भी तैयार नहीं? देखते हैं अंदर की बात।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पहलवानों को साफ संदेश दे दिया है कि भाजपा आलाकमान महिला पहलवानों की यौन उत्पीड़न के आरोपों का सामना कर रहे भाजपा के लोकसभा सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ तत्काल कार्यवाही करने को तैयार नहीं है।
भाजपा 11 जून को पार्टी की एक रैली को भी संबोधित करेगी ताकि यह संकेत दिया जा सके कि वह बृजभूषण सिंह को दरकिनार नहीं करना चाहती। उत्तर प्रदेश के कैसरगंज के कटरा में 2024 के चुनावों के लिए भाजपा के महासंपर्क अभियान के तहत होने वाली रैली में योगी आदित्यनाथ के भी शामिल होने की संभावनाएं हैं। योगी आदित्यनाथ बृजभूषण के साथ एक ही मंच पर आने के इच्छुक नहीं है, लेकिन आलाकमान इन्हें मना रहा है। इससे पहले बृजभूषण शरण सिंह 5 जून को अयोध्या में जन जागरूकता रैली करने वाले थे, लेकिन यह रैली रद्द हो गई। बृजभूषण ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा कि पुलिस की जांच के चलते यह रैली फिलहाल स्थगित की जा रही है। Bureau report, GST.